नमस्ते, Madhyamik News Ray में आपका स्वागत है। इग्नू जन जन का विश्वविद्यालय BSKC 131 Sanskrit पद्य साहित्य इकाई 8 शिशुपालवधम महाकाव्य का परिचय। इकाई की रूपरेखा, उद्देश्य, प्रस्तावना, महाकवि माघ का परिचय के अंतर्गत हम 4 टॉपिक पढ़ेंगे। पहला, पारिवारिक पृष्ठभूमि। दूसरा, माघ का रचनाकाल। तीसरा, माघ का जन्मस्थल। चौथा, माघ का कर्तव्य। शिशुपालवध महाकाव्य का परिचय के अंतर्गत 4 टॉपिक है। पहला, शिशुपाल महाकाव्य का उपजीव्य। दूसरा, शिशुपालवध महाकाव्य को शिशुपाल महाकाव्य के नामकरण की सार्थकता। तीसरा, शिशुपालवध महाकाव्य का सर्ग के अनुसार कथासार। चौथा, शिशुपालवध महाकाव्य की प्रमुख सूक्तियाँ। शिशुपालवध महाकाव्य के प्रमुख पात्रों का चरित्र चित्रण के तहत 4 टॉपिक। पहला, भगवान श्री कृष्ण का चरित्र चित्रण। दूसरा, देवर्षि नारद का चरित्र चित्रण। तीसरा, शिशुपाल का चरित्र चित्रण। और चौथा, धर्मराज युधिष्ठिर का चरित्र चित्रण। सारांश, शब्दावली, कुछ उपयोगी पुस्तकें, बोध अभ्यास प्रश्नों के उत्तर। उद्देश्य: इस इकाई के अध्ययन के पश्चात आप महाकवि माघ के विषय में सामान्य जानकारी प्राप्त कर सकेंगे, शिशुपालवध महाकाव्य के विषय में जान सकेंगे, शिशुपालवध महाकाव्य के प्रमुख पात्रों की चारित्रिक विशेषताओं को जान सकेंगे, श्री कृष्ण के आदर्श चरित्र को जान सकेंगे, शिशुपालवध महाकाव्य की सूक्तियों का परिचय प्राप्त कर सकेंगे, संस्कृत की पारिभाषिक शब्दावली का ज्ञान प्राप्त कर सकेंगे। प्रस्तावना। प्रिय छात्रों, संस्कृत वाग्मय में साहित्य रचना की अनेक विधाएं हैं, जिनमें महाकाव्य, खंडकाव्य, गद्य काव्य, गीति काव्य, शतक काव्य, मुक्तक काव्य आदि प्रमुख हैं। इनमें महाकाव्य प्रमुख है। प्रत्येक विधा कुछ नियमों में बंधी होती है, उसी प्रकार महाकाव्य की रचना भी कुछ दायरों में रहकर ही की जाती है। महाकाव्य सर्गबद्ध होता है, उसमें कोई न कोई एक नायक होता है। वह नायक उत्तम वंश का कोई राजा, देवपुरुष होता है। श्रृंगार, वीर अथवा शांत, इन तीनों में से कोई एक रस प्रधान होता है। धर्मार्थ, काम, मोक्ष, इन चतुर्विध पुरुषार्थों में से कोई एक पुरुषार्थ की प्राप्ति करवाने वाला होता है। ग्रंथारंभ में मंगलाचरण, न्यूनातिन्यून 8 सर्ग, सर्ग का नामकरण जैसे अनेक नियमों में बद्ध महाकाव्य होता है। महाकवि कालिदास, भारवि, माघ प्रभृति महाकाव्यों के महाकाव्य आदर्शभूत हैं। इस इकाई में हम महाकवि माघ प्रणीत शिशुपालवध महाकाव्य के विषय में पढ़ेंगे।